तो हेलो एब्रिवान आज ही हमारे रिजनिंग के पार्ट नमबर फर्स्ट जोगी नमबर सीरीज के कंटिनुएशन वाला नेक्स्ट वाला वीडियो है जिसके अंदर कि मैंने आपको बाता कि मैं आप लोगों को इस से रिलेटेट क्योशन सिखाने वाला हूं जो कि हमने क्योशन से उन्स अभी का मैंने एक पीडियो बना करके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूं सबसे पहले तो जा कि उस पीडियो को डाउनलोड करो पहले उन क्योशन को सॉल्व करो एप्रोक्सिमेटली 15-14 क्योशन से उनको सॉल्व करो फिर उसके बाद में जब हम यहां लोग अपने खुद के क्योशन सॉल्व करो पीडियो डाउनलोड कर लो पहले उसको सॉल्व करो फिर उसके बाद में इस वीडियो को देखना तो आपको इससे बेनिफिट होगा कि आप एक्जाम में जब आपके सामने ऐसे क्योशन सायंगे रीजनिंग के तो आप कहां पर आपको अपनी मिस्टिक्स पता लगेंगे जब आपको मिस्टिक्स पता लग जाएगी तो आप उसको इंप्रूब करते चाहिए कि तो वहां से आपको बहुत ज़्यादा फाइदा होने वाले तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं तो अभी आप लोगों को पहली बता देता ह तो यह मतलब यह हुआ कि यह जो वीडियो के अंदर करीब करी 14 क्योशन से जब 14 क्योशन है तो उनके लिए करीब करीब कितनी मिनट्स होंगी 14-15 मिनट्स तो फिर अब देखो 15 मिनट्स के लिए ध्यान से सुनना सारे इक सारे मोबाइल फोन वागेर सब कुछ बंद गर दो 15 मिनट्स के लिए सारे सारे के सारे क्योशन ध्यान से सुनना आपको कभी भी यह नंबर सीरीज को रिवाइस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी 5,16,51,158 तो फिर इसमें पूछा गया कि next सीरीज कौन्स होगी तो फिर देखो इसके अंदर जब भी हमने देखा कि इसके अंदर 16 है 51 है 158 है तो यहां पर ऐसा लग रहे कि यह multiplication होगा तो फिर सब से पहले decide गया कि multiplication होगा तो फिर इसके अंदर 16 कैसे आसकता है 5 से तो यहा 3 फिर उसके बाद में देखते है 158 किस तरीके से आगा यहां पर करेंगे 51 into 3 plus 5 करेंगे तो फिर यहां से समझ में आया कि इसके अंदर 3 के साथ में previous वाला multiplication होता है और फिर उसके साथ में क्या होते है odd number add होते है तो 135 फिर उसके बाद में क्या होगा 7 add होगा तो फिर क्या कर कर लिए तो आप देखते है question number 2 की तरफ तो आप है question number 2 के अंदर दिया वह है 198 और फिर उसके बाद में दिया वह दियावह है 194 और फिर उसके बाद में 185 और फिर 169 और फिर फिर पुछाएगी next term कौन्स होगी तो फिर देखो अब यहां पर देखा सबसे पहली यह ज्या तक कितने का difference आए यहाँ पर 4 था यहाँ पर 9 का 185 से लेकर कि 169 के अंदर कितने का difference आए वह है 16 का तो फिर next वाज़ जो difference आएगा 25 का तो क्या करेंगे 169 minus of 25 जब करेंगे तो यहाँ से आजएगा 144 144 है इसका answer अपने answer सारे-सारे match करना last के अंदर जब video complete हो जाएगी तो सारे-सारे अपने answer match करो फिर उसके बाद में मिलाओ कि कितने सही है और सारे-सारे अपना score बताओ कि 14 में से आपके कितने सही हो है तो फिर चलते question number 3 की तरफ तो अभी question number 3 के अंदर क्या दिया हो है 11,29,55,131 तो जब भी ऐसा question हो तो 11 से 29,55 तो आपको लग रहा है कि यह क्या हो रहे है यह हो रहे है किसी square के पास नहीं तो अभी देखो इस square इसको कैसे लिख सकते इसको लिख सकते 3 का square plus 2 अभी 29 को क्या लिखेंगे वो लिखेंगे 5 का square plus 2項ग,báis 4 और फिर उसके बाद में यहाँ पर 55 को क्या लिखेंगे वो लिखेंगे 7 का square plus of 6 तो फिर यहाँ से यह बात समाझ में आ रहे है कि इसकी जड propagate वह बन रिये और को स्कायर है और प्लस में क्या है ॉप न्बर There माइन्स वन हो रहा है उप्लस नमबर माइनस वन हो रहा है तो फिर अभी देखो यहाँ पर ओन भ था 3,5,7 तो नेES We नमबर क्या होगा वह होगा 9, 9 के अंदर स्क्वाइर होगा फिर इसके अंदर क्या एड होगा इसके अंदर होगा 8 एड होगा तो फिर जब हम इसे solve करेंगे 81 प्लस 8 तो फिर यहां से क्या आजेगा 89 इसका answer है तो फिर अभी देखें यहां पर question फिर उसके बाद 9 इसके हो तो फिर यहां से ऐसा हो रहा है कि यह is everyone to सबसे पहले कोई भी एक नंबर का क्यूब है यह सिरीष चल रही है तो फिर नेक्स्ट में क्या होगा यह है यह है यह 4 का स्क्वाइर तो फिर नेक्स्टोर होगी वह क्या होगी यहां पर 4 का क्यूब जो की सिरीष गया जाएस best तो फिर यहां पर क्या होगा वोगा डिविजन फोल होगा तो आपको डिविजन के अंदर जब भी ऐसे कुछ हो तो क्या करना है उसको इससे डिवाइट करते हैं तो फिर आपको पता लगजेगा जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो यहां से जब आप इसे कैंसल आउट करेंगे यह हो जाएगा 4 और नीचे 0 है तो यह क्या हो जाएगा 0.4 तो फिर इसके अंदर यह हो रहा है कि इसको इससे डिवाइट करेंगे तो फिर अगर और देखें इसके बारे में तो फिर अगर 392 है यहाँ पर 392 को क्या करना है 156.8 से डिवाइट करना है तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो फिर यहां से भी 0.4 ही आएगा तो फिर यहां से यह भी बोल सकते हो आपकी एक तो किया है 0.4 से multiply किया है जब जाके 392 आया है फिर उसके बाद में 392 था 392 को क्या कि 0.4 से multiply किया है तो 156.8 तो फिर अभी next वाली जो इसकी series के लिए क्या चीह होगा 156.8 into 0.4 जब आप करेंगे तो जब आप इसे solve करेंगे तो यहां से जो answer है गो आएगा 162.72 इसका answer है तो फिर आप देखो इसके इनदे series स्टार्ट हो रही है वो यह 0 से 6,24,60,120 यह series चल ज़िए तो अब इस तरीके कि series को solve कैसे करना है तो फिर जब भी गवाली series अपर देखो यहां पर 00 कैसे बन सकता है वह 202- invented तो फिर समझ में आगे कि कोई number है इस उसके cube में से उस number को subtract करना है, तो 60 को देखेंगे, 60 को क्या लिखना है, 60 को क्या लिख सकते है, 64-4, 64 को क्या लिख सकते है, 4 का cube-4, तो फिर यहां पर next series, अगर 120 देखें, तो यह क्या होगा, वह यह होगा, 5 का cube-5, और फिर अभी 6 का cube क्या होता है, हमारे पास में 216, 216 होता यहां पर जो question number 7 है, इसमें आप लोगों से क्या पूछेगे हैं, दो missing numbers पूछेगें, कि दो number next कौन से हैंगे, तो उस तरीके के question के अंदर मैंने कहा है, कि जब भी ऐसा 7 हो, तो फिर 7 को आप क्या लिखोगे, इसको cubes की terms में, square की terms में ऐसा लिखेंगे, क्योंकि यहां पर 0 से लेकर के 63 के ओपर जयरे, तो क्या होग, यहां पर, exact है कि यहां पर power series काम मिली जाएगी, तो फिर यह बात याद रुखेंगे, जब power series काम मिली जादी, तो 7 को क्या लिखेंगे, वो लिखेंगे, 2 का cube minus 1 लिखेंगे, और ईसी तरीका से 26 को क्या लिेंगे, इसको लिखे आप यहाँ पर नेक्स्ट टर्म क्या येगी वह घिरगा यहाँ पर वह घुलि जो कह आगा है वह घी तो फिर इसका आंसर होंगा कि प्रों के महीं क्या तोइसней नमबर hailutて है इसमी क्या त्या वैब आपको त्या तो फिर आभी देखो, यहाँ से 0 से लेकर के 116 के उपर गया है, तो exact है कि यहाँ पर multiplication नहीं होगा, यहाँ पर क्या काम में लीजाएगी, वो लीजाएगी power series, तो फिर अभी power series अब काम में लीजाएगी, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे 5 को क्या लिख सकते हैं, 22 को क्या लाई करते हैं, 3 के cube के पास में मैं इसलिए मैंने क्या करकते है, इसके बहुआ हैont इसके बाद में, 2 का cube minus 3 क्या मैंने, और फिर 22 के इंदर क्या होगा, यहाँ पर इसके बहुत जिना, 3 का cube minus-5 तो फिर उसके बाद में 57 को क्या लिख सकता हूंıyorlar, 4 का cube minus 7, तो फिर यहाँ से यह समय्ज में आ रहा है कि इसके अंदर जो एक तो चल रही है यह चाल रही है चल रही है ज़री नेच्छलननबर की क्यूब ओर टीरिस या ओड़ अब श्रक्त हो रहे तो फिर उसके बाद में 7 आगे तो फिर नेक्सकली ओंडेड व्हेंड जॉसे 16 है तो फिर 205 है इसकांट, इसके अंदर क्या निकालने है, उसके अंदर निकालने है, रॉंग तम, देखो इसके अंदर basically mainly जो दो टाइप्स के क्योशन पुछे जाते हैं, नमबर सीरिस के अंदर एक तो जिसके अंदर की missing number निकालना होता है, दूसरा जिसके अंदर की कोई number गल निकोशन पूनिस के अंदर नमबर निकालना होता है, लेकिन यहां वह ऩह पर एक यहां पर लोगों को र Ching इसके यहां से समझ में आगे कि इसमें बनता है कि यहाँ पर जब हम इसे solve करेंगे तो क्या बनेगा 3 into मतलब यहाँ पर normal multiplication करना है और फिर उसके बाद में क्या करना है इसके अंदर natural number को add करना है तो फिर उसी तरीके से अगर 42 को बनाना चाहेंगे तो फिर क्या होगा 19 into 2 जो क्या होता है 38 और फिर 3 के बाद में क्या होगा 4 तो 88 क्या है 88 एक wrong number है तो इसका answer क्या होगा वो हो गए 88 इसका answer है ठीक है यह देखें यहाँ पर question number 11 question number 11 के अंदर भी आपको एक series दीवे इसके अंदर से क्या निकालना है incorrect निकालना है और 72 को क्या लिख सकते हैं वो लिख सकते है 9 into 8 और फिर उसके बाद में 63 को क्या लिख सकते हैं वो लिख सकते है 9 into 7 तो फिर समझ में आगा कि इसके अंदर क्या चल रहे है 24, 72, 122 और 132 तो फिर आभी देखो यहाँ से 3 से लेकर के 132 के अपर जा रहे है multiplication से हो सकते है तो और उसके बाद में क्या हो सकते है power series से लेकिन आप देख रहे है 3, 6, 24 तो फिर यहाँ से 3 से 24 के अपर multiplication से इतना ज़ल्दी नहीं हो सकता तो क्या गलेंगे इतको power series से- ölल्व करेंगे जब भी power series से करना हो तो आपको देखना है 3 के पास में किस का square लाई करता है 2 का square लाई करता है तो 2 का square लाई करता है तो 2 का square śmaire – 1, 3 होगा क्या लिख सकते हैं, वो लिख सकते हैं, 8 का square minus 1, फिर उसके बाद में क्या लिख सकते हैं, 72 को इसको लिख सकते हैं, 9 का square minus 9, तो फिर यहां से एक बात समझ में आ रही है, कि इसके अंदर जब series चल रही है, तो वो चल रही 2,3, फिर उसके बाद में क्या हो रहा है, 4 को skip किया जा रहे है, 4 को क्या कर रहे है, skip कर रहे है, और फिर उसके बाद में जो next आते हैं, तो उसमें से क्या करते हैं, एक subtract करते हैं, फिर उसके बाद में जो next series आती है, उसमें से उतना ही subtract कर देते हैं, जितने का square, minus उसमें से उतना subtract कर देते हैं, तो फिर आभी देखो, यहाँ पर skip कर दिया है अभी यहाँ पर इसके अंदर 11 का square minus 1 करना था तो फिर यहाँ से क्या आया 100 11 का square minus 1 करेंगे तो यह आएगा 120 तो फिर इसके अंदर जो incorrect term है वो है 122 इसके अंदर incorrect term है तो फिर अभी यह question number 30 ने इसको important mark करिएगा ऐसा question काफी बार पूछे जाता है एक्जाम के अंदर इस question को important mark करिएगा इसके अंदर दिया है 136 9 36 10 116 125 तो देखो जब भी आपको ऐसे लगे 11 फिर उसके बाद में 36 फिर उसके बाद में 9 फिर 36 फिर उसके प्राद में 10 फिर हंड्रेट सिक्षraindex तो एक आपको ऐसा लग रहा है कि कहाँ पर एकदम से इंक्रीज ओ रहा है फिर उसके बाद नॉर्मल छाटे फिर उसके इंक्रीज हो रहा है फिर उसके बाद नॉरू फिर एकदम से फिर उसके बाद में क्या लेंगे वो लेंगे 36 और फिर उसके बाद में क्या लेंगे वो लेंगे 100 और फिर उसके बाद में क्या लेंगे वो लेंगे 225 ठीक है यह बन रहा है 1,9,36,100,225 और यहां पर क्या चल रही है 1,3,6,10 इसके इस स्क्वार रहा है। 15 स्क्ार होनाई लेकिन हम में क्या दिया हुए वह दिया हुए 16 तो यह क्या होगी यह वाला number गलत हो गया तो इसकी जिगह पर क्या ना चीद है 15 तो फिर इसका answer क्या हो जाएगा 16 इसका answer है इस तो फिर अभी देखो यहां पर यह होगा 3,13,27,48,75,108,147 तो फिर यहां से ऐसा ऐसा लग रहा है कि हम इसको क्यूब में कनवर्ट कर देते कोई भी number के क्यूब में तो फिर हमें दिख गया है यहां पर क्यूब ठीक है क्यूब के अंदर कनवर्ट कर दिया तो फिर next of 148 को कैसे करोगे 75 को कैसे करोगे तो फिर इस तरीके कि जो क्यों होती हैं अंदर सबसे पहले देख को 3 फिर उसके बाद में क्या हो रहे ठाटीन फिर उसके बाद में इश्याइख को लिखेंगे 3 x 3 square फिर उसके बाद में 48 को क्या लिखेंगे 3 x 4 square तो फिर यहां से समझ में आगा कि इसके अदर बस basically क्या हो रहे है कि एक तो square हो रहे है फिर उसके बाद में square को क्या करने 3 से multiply कर देना है अब 75 को अगर देखेंगे तो क्या होगा 5 x 3 क्योंकि 25 x 3 75 अभी अगर इसको देखेंगे 6 x 3 तो फिर यहां से जो incorrect time निकली है वह निकली है 13 13 ही सबसे जदा परेशान करी थी तो फिर 13 ही इसका answer है तो फिर ऐसे ही हमा सारक सार questions solve करेंगे reasoning हमने start करेंगे हमार चैनल के उपर आपको reasoning के playlist बिलिस्ट बिल जाएगी और आपको हर रोज कि रोज जागे वीडियो देखनी है तो आपको नीचे subscribe का button मिलेगा लाल वाल तो उसको subscribe कर दो और उसके बास में notification का icon मिलेगा उसे भी प्रेस कर दो तो जब आप उसे प्रेस कर दो तो आपको पताल लग जाएगा कि आज यह वाली वीडियो तो आपको notification मिल जाएगो और आप हातों आँद देख सकते हो